कोरोना संक्रमण के काल में पुलिस जवान 24 घंटे अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। ऐसे समय उन्हें सबसे अधिक कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा है, जिसे देखते हुए पुलिस विभाग द्वारा सैनिटाइजर वैन का उपक्रम शुरू किया गया है, जिसमें पुलिसकर्मियों को सैनिटाइज किया जा रहा है। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए सभी ओर 23 मार्च से लॉकडाउन किया गया है। इसी के साथ धारा 144 और कर्फ्यू लागू किया गया है। 23 मार्च से 17 मई तक इसी प्रकार की स्थिति बनी रहेगी। इस दौरान पुलिस और होमगार्ड के जवान दिन रात शहर के प्रमुख मार्गों, चौराहों, कंटेनमेंट जोन में अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। इस दौरान पुलिस और होमगार्ड के जवानों को कोरोना वायरस का संक्रमण न हो, इसके लिए पुलिस विभाग द्वारा सैनिटाइजर वैन शुरू की गई है, जिसमें पुलिसकर्मियों को सैनिटाइजर करने की व्यवस्था की गई है। यह सैनिटाइजर व्हॅन जहां जहां पुलिस कर्मियों की ड्यूटी लगी है, वहां जाकर पुलिस कर्मियों को सैनिटाइज कर रही है। अपनी ड्यूटी पर तैनात पुलिस और होमगार्ड जवानों को कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा अधिक है, क्योंकि आम नागरिकों को घरों में ही रहकर कोरोना के वायरस से लड़ने का आह्वान किया जा रहा है। वहीं यह कोरोना वॉरियर्स अपनी जान जोखिम में डालकर घरों के बाहर सड़कों पर अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। इसे देखते हुए पुलिस विभाग द्वारा सैनिटाइजर वैन का उपक्रम शुरू किया गया है, जो घूम घूम कर पुलिस कर्मियों और होमगार्ड के जवानों को सैनिटाइज कर रही है, जिसके कारण इनमें अपनी सुरक्षितता को लेकर विश्वास जागा है। इस सैनिटाइजर वैन में सैनिटाइजर के छिड़काव की व्यवस्था की गई है, जिसके भीतर जाने के बाद फव्वारे की शक्ल में सैनिटाइजर पुलिस के जवानों पर डाला जाता है, जिससे पुलिसकर्मी पूरी तरह से सैनिटाइज हो जाता है। दिन भर में कई बार यह वैन अपनी सेवा दे रही है।